गुड मॉर्निंग क्लास। मैं आशा करती हूँ कि सभी बच्चे स्वस्थ होंगे। तो आइए बच्चों, हम लोग पढ़ने के लिए शुरू करते हैं। सभी अपना HINDI GRAMMAR बुक निकालेंगे और पेज नंबर फोर खोलेंगे। पेज नंबर फोर, यहाँ देखिए विषय सूची। आज मैं आप लोगों के लिए हाफ ईयरली एग्जाम का सिलेबस दे रही हूँ। सभी अपने ही बुक पर दाग लगाएँगे। पेज नंबर फोर में है विषय सूची, यहाँ खोलेंगे। ये चैप्टर वन भाषा और व्याकरण, चैप्टर टू लिपि और वर्णमाला, चैप्टर थ्री शब्द और वाक्य, चैप्टर फोर संज्ञा, चैप्टर फाइव लिंग, चैप्टर सिक्स वचन, चैप्टर सेवन सर्वनाम और चैप्टर फिफ्टीन पत्र लेखन। क्या है? पत्र लेखन। चैप्टर फिफ्टीन पत्र लेखन। ये जो जितने भी आज मैंने यहाँ दाग लगाया है वो हाफ ईयरली एग्जाम का सिलेबस है, तो सभी इसे पढ़ेंगे और चैप्टर फिफ्टीन खोलेंगे। चैप्टर फिफ्टीन हम लोगों ने ये पहले पत्र लेखन कर चुके हैं, आज हम लोग इसे फिर से एक बार दोहराएँगे। पत्र लेखन यहाँ पर है, देखिए एक नंबर में है, कक्षा में प्रथम आने पर नाना जी को पत्र लिखो। यहाँ बोला जा रहा है कि कक्षा में प्रथम आने पर अपने नाना जी को पत्र लिखना है। तो हम लोग यहाँ अपनी बाईं ओर जिसके लिए हम लोग पत्र लिख रहे हैं उसका यहाँ पता लिखना है, एड्रेस लिखना है। तो ये नाना जी का एड्रेस है। हम किसी को भी पत्र लिखते हैं तो अपनी बाईं ओर जिसके लिए पत्र लिखते हैं उसका यहाँ पता लिखना है, एड्रेस लिखना है। तो यहाँ नाना जी का एड्रेस है D twenty five defence colony, New Delhi, तीन अप्रैल दो हज़ार चौदह। पूज्य नाना जी सादर प्रणाम। हम लोग पहले यहाँ बड़े जो रहते हैं उसको पूज्य नाना जी, फ्रेंड फ्रेंड या सहेली मित्र रहते हैं तो प्यारी सहेली, प्रिय मित्र, ये ये सब लिखते हैं, ये याद करेंगे। बड़े रहने से पूज्य माता जी, पूज्य बाबा जी, ये सब लिखते हैं और सादर प्रणाम, उनको अपना प्रणाम जताते हैं। सादर प्रणाम ये लिखने के लिए ना भूले, ये सभी लिखेंगे।
और यहाँ पर हम लोग अपना हालचाल बताते हैं। हम लोग यहाँ कुशल पूर्वक हैं, आशा है कि आप सब भी वहाँ सकुशल होंगे। तो ये हम अपना यहाँ पहले परिचय देंगे, हम लोग कैसे हैं, उसके बाद उनका परिचय पूछेंगे। और यहाँ पर विषय जो आप लिखना चाहते हैं, अपना बारे में बताते हैं, उसको अपना यहाँ पर दो तीन लाइन लिखेंगे। उसके बाद में नीचे में बाईं ओर सब ये लिख कर ख़त्म होने से अपना यहाँ नाम लिखेंगे, सबसे नीचे में अपना नाम लिखेंगे। यहाँ पर क्या के लिए आप लेटर लिख रहे हैं, क्या विषय है। यहाँ पर नाना जी को अपने बारे में आप यहाँ कक्षा में प्रथम आने पर लिख रहे हैं तो अपना एग्ज़ाम में क्या रैंक लाए हैं वो सब यहाँ लिख सकते हैं। उसके बाद page number sixty nine, page number sixty nine में भी है। यहाँ पर दूसरा नंबर में है, बहन की शादी में आने के लिए मित्र को पत्र लिखो। तो यहाँ पर बहन की शादी, अपनी बहन की शादी के लिए मित्र को पत्र लिखना है। तो यहाँ पर सेम उसी प्रकार आपके मित्र को पत्र लिखना है तो आपके मित्र का यहाँ पता लिखना है, आपका मित्र कहाँ पर रहता है उसका यहाँ एड्रेस पता लिखना है। जैसे यहाँ देखेंगे बारह कोमा चर्च रोड Kolkata चौबीस अगस्त 2014, प्रिय अमित नमस्ते। यहाँ पर आप डेट भी लिखना है, आप किस दिन आप लोग आप जब लेटर लिख रहे हैं उस दिन का यहाँ डेट लिखेंगे और उसका एड्रेस पता। और ये प्रिय अमित अपने सहेली को लिख रहे हैं, अपने फ्रेंड्स को, इसलिए प्रिय अमित, अपना दोस्त है ये प्रिय अमित नमस्ते। यहाँ हम लोग दादाजी था उसे आदर के साथ हम लोग पूज्य नाना जी, यहाँ पर अपना दोस्त है इसलिए प्रिय अमित लिखेंगे। नमस्ते, नमस्ते या उसे आदर के साथ लिखते हैं तो सादर प्रणाम भी लिख सकते हैं, कोई बात नहीं है। और यहाँ पर हम लोग अपनी बहन की शादी के लिए बुलाते हैं तो यहाँ डेट डालना है, पहले उसको हालचाल पूछना, अपना हालचाल बताना है, शादी कब है, आप उसे कब बुला रहे हैं, उसे यहाँ लिखना है और लास्ट में अपना नाम देना है। उसके बाद में यहाँ तीसरा नंबर, तीसरा नंबर में है प्रधानाध्याचार्य, प्रधान प्रधानाचार्य को अवश्य अवकाश के लिए आवेदन पत्र। प्रधानाचार्य को अवकाश के लिए आवेदन पत्र, अवकाश माने छुट्टी के लिए, छुट्टी के लिए आपको आवेदन पत्र लिखना है प्रधानाचार्य को। तो यहाँ पर प्रधानाचार्य किस स्कूल में आप पढ़ते हो, वे प्रधानाचार्य यहाँ पर अपनी बाईं ओर, तो प्रधानाचार्य का एप्लीकेशन यहाँ देख लीजिए। आप लोग हम लोग से बड़े हैं, प्रधान है उन लोग प्रधानाचार्य, तो हम लोग उसे आदर से सेवा में या आप लोग नौकरी के लिए अप्लाई करते हैं तो ये विषय लिखना ना भूलें। यहाँ पर देखिए प्रधानाचार्य को किस प्रकार लेटर लिखते हैं। सेवा में, सबसे पहले यहाँ देखिए सेवा में प्रधानाचार्य मॉडर्न स्कूल मुरादाबाद 8 सितंबर 2014। ये स्कूल का नाम है। क्या आप एप्लीकेशन लिख रहे हैं, इसका यहाँ लिखना है डेट, प्रधानाचार्य, ये सब लिखेंगे, ज़रूरी है, इसमें नंबर मिलता है। सेवा में प्रधानाचार्य मॉडर्न स्कूल मुरादाबाद 8 सितंबर 2014। और यहाँ पर विषय लिखेंगे, आप अवकाश के लिए आवेदन पत्र, आप छुट्टी लेने के लिए पत्र लिख रहे हैं तो यहाँ विषय, विषय अवकाश के लिए आवेदन पत्र। उसके बाद में महोदय, ये हम लोगों से बड़े हैं इसलिए हमें यहाँ लिखना पड़ेगा महोदय। उसके बाद में हमें लेटर लिखना है कि आपको क्या चाहिए, क्या के लिए छुट्टी। सविनय निवेदन है कि हम उसे निवेदन करते हैं, प्रधानाचार्य से निवेदन करते हैं, इसलिए सविनय निवेदन है कि मेरे छोटे भाई का मुंडन 12 दिसंबर 2014 को होना निश्चित हुआ है, इस कारण मैं 12 दिसंबर 2014 को विद्यालय नहीं आ सकूंगी। तो इस प्रकार यहाँ अपना कारण बताना है, क्या के लिए आप स्कूल नहीं आ सकेंगे। वो लिखने के बाद में यहाँ अपना, अपना नाम और क्लास, यहाँ पर आपकी आज्ञाकारी शिष्या ये ज़रूर लिखेंगे, आपकी आज्ञाकारी शिष्या लता शर्मा, कक्षा थ्री सी। यहाँ पत्र लिखने के बाद में आपका नाम और कक्षा ये लिखेंगे। तो सभी इसे हाफ ईयरली एग्जाम के लिए प्रिपेयर करेंगे। धन्यवाद।